तेक्शर डालके देखेंगे तेक्शर अब अब टेक्शर बोलता है त्षय सकते हैं उसको बोन्स दालने का हो सकता है या फिर रोटेशन का कंट्रोल से हो सकते हैं तो यह कंट्रोल इंग बोलेंगे और उसको जो मुवमेंट हम देते हैं उसको अनिमेशन और उसके बार आते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सारे चीज़े तो ब्लेंडर तो अभी काफी तक आसान है कि माया से फीटोड़ा यवाऔर क search अला काल आधे मैं थामाया उनर अठाशे अप्सक्राइब करेंगे नाब यह को अदर जाके करने आधनग components students in also a थेपहले भ advft आप आफंद उसलया रखे हैं तो अप्सराइब हॉत अटा थे अई ऐस्येटी अश्यटा मैंवक त हो है हम जूर्व अखिल और यह थी में दी nostro्ट का कि अत इसको हमें जो बोलते हैं ना टेक्शर देने के लिए हमें अलग अलग委 टेक्शर मेंटियेल से हमें add करना पड़ेगा स्वेसे कि पहलेड़ Med例 में जाके जाके हम सेसे ​​ इनको हthreeट ले ले लेते हैं ॉक्य। अगर मैं इसको सरेट करूंगा तो आप देख सकते हैं कि कितने अलग-अलग शेप इसी का अलग-अलग शेप मुझे यहां पर दिखता है कि आप लेयर अउटे में तो आपको आपको एक दिखता है कि आपको डिखता। अच्छा है तो जैसे मैंने यहां पर यूवी एडिटिंग हम बोलते हैं च्टेर देनी के लिए हमें यूवी एडिटिंग पे जाना पड़ता है आपको देख जाएंगे एक में यहां पर क्या करता हूं कि एक की डारेक्शन में जितने भी फेसे उनको अलग अलग मेटिरियल में दूर को सपर्प्राइब डालके रखता हूं, तो जैसे कि आप चाहें तो इसको भी जैसे हम विवल करते हैं, तो selection करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अगर बारीक लाइंस होंगे, तो दिक्कते पैदा जादा करेंगी, एक बार में select नहीं कर सकते हैं, लेकिन उतना grip नहीं मिलेगा, तो बेटर है, अगर तोड़ा time भी जा रहा है, तो दिक्कत नहीं है, कि आप अराम से सब properly आप select करें, आपकी, या फिर हम पहले एक छो थोड़ा बहुत simple सा ले लें, इससे, नहीं, हाँ, monitor भी हम जा सकते हैं, या फिर एक काम करते हैं, एक दूसरा, हमने table पहले, इससे पहले create किया था, जो कि इससे भी simple है, तो इससे हम start करेंगे, ताकि आपको आसान इससे समझ में आ जाए, तो इस पे भी हम back to UV editing, okay, अब अब देख सकते हैं, या आपे, कितना ये complicated हो गया है, mesh, तो ये complicated mesh को हमें पूरा, क्या बोलते हैं, तो इतना सारा selected areas इसको, इसको हमें simplify करना है, okay, तो simplify करने के लिए मैं क्या करूंगा, पहले एक तरफा जितने भी faces हैं, उनको, और इसी तरह, इसको यहाँ पे जो पीछे है, तो इनको मैं serate कर देता हूँ, और इसको, सिर्फ table table का सारा, हाँ, वो भी जो भी एक ही direction में जितने भी है, हाँ, जैसे x axis में मैं अभी कर रहा हूँ, okay, जितने भी x direction में जितने भी आते हैं, उतने ही मैं अभी फिलाल select कर रहा हूँ, okay, बाकी का मैं select नहीं कर रहा हूँ, बाकी का भी फिलाल जरूरत नहीं है, क्योंकि हम अलग-अलग जब material हम डालते हैं, तब उनको अर्जेश करने के लिए भी बहुत हमारे हमें आसानी हो जाती है, okay, तो उस वज़े से मैं यह double work करना पड़ता है, तो एक direction का हमें यहां पर सब select हो गया, अब मैं क्या करूंगा, material इस पर जाके इसको एक new material, आप चाहिए तो इसको wood x में डाल देता हूँ, अगर आप मैं लुक्डव में जाओंगा और इसका color change करूंगा आप देख सकते हैं कि उतने ही मुझे वहाँ पर changes हो रहे हैं, मतलब यह confirm हो गया कि मुझे क्या बोलते हैं कि उतने ही select हुए है, अब आपको क्या करना है दूसरे axis जैसे की z axis अभी मैं उनको select करता हूँ, इसके बाद आप चाहे तो, हुआ है अपके अपसर ने चाहता है तो आप नीचे का इसको भी आप select कर सकते हैं, और इसको भी मैं यहाँ पे एक new material इसको चाहे टॉप, खुआ है तो आपको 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 से पता चल जाएगा कि कौन सा टेक्चर किसको हमने दिया है, कि यहां पर भी वाइड डिरेक्शन में जितने हैं उसको आभी आप स्रेट कर लीजिए यह फिलाल तो प्लेन का है तो कुछ हद तक आसान है और भी अगर अलग अलग शेटिस जब आएंगे तो यह और दूसरे तरीके से हमें करना पूस्ट लाएंगे कि और राइट अधि यहां का हमने छोड़ दिया कोई बात नि okay take our new material go good why and assign yeah be a this right in co are signing ok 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 तो हर अलग-अलग किसम का हमें कोई बी अलग-अलग डाल सकते हैं मतलब यह मैं इसलिए कर रहा हूं कि हमें एक याद रहे हैं उतना ही हां अगर एक ही कलर देते हो तो गी कोई दिक्कत नहीं है आपके क्योंकि बाद में वैसे तो हमें दूसरे टेक्चर डालना ही है तो अब एक बार हो गया तो अब यह क्या करता हूं इसको सरेक्ट करके यल प्रेस करके अभी जितने भी अब मुझे यहां पर मुझे यहां पर और सरेक्ट हो गए हैं ओके तो एक सके सरेक्ट होने के बाद अभी हम कलर कैसे करते थे यहां पर राइट यहां से हमने कलर चेंज करते थे मॉन्टी जी एक सेकेंड ये बैटरी क्यों चला गया मेरा यूपियस साउंड करने लग गया भी अगर मेरे से तरा पुराना वर्शन आप यूज कर रहे हैं तो इस तरफ होगा आपको आपके राइट हैं पे तो मुझे यहां पर लेफ्ट हैं क renew करते हैं आपके यहां पर यहां पर क्लिक करते ही आपको इमेज टेक्शर ऑक्चन यहां पे मिल जाएगा तो इमेज EoGokes के ऊपर जैसे आप ख्लिक करेंगे था ओप देख सकते हैं यहां पर एक कलर तरफले हो रहा है मुझे यहां पर new और open इक तो इसलिए मैं डारेक्टली ओपन पर जाता हूं तो मैं टेक्च्चर जहां पर रखा था तो इतने सारे अलग अलग वोड टेक्चर को मैंने डाउनलोड करके रखा है राइट यहां से ले लेते है थ्थोड़ा सा डार किया और अच्छा और इसको मैं उपन कर देता हूं मैंने जैसे ओपन किया आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह जो एकस उसका था तो वहां पर सारे मुझे वहां पर आड हो गये है प्रीटेंग तो अब मुझे क्या करना है इनको करना है ताकि मैं इनको आफानेसे अरजिश्ट कर को तो न्रुपिंग के लिए आप क्या करेंगे कि पहले क्या जैसे यह से चुक्त हो चुक體 है सारे इहां पे योवी आप्षोन आपको मिलेगा राइट तही योवी या तो आप अंड्राप कर सकते हैं या तो स्मार्ट यूवी प्रोजेक्ट आप दे सकते हैं तो अगर आप मैं यहां पर अंड्राप करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यह उतना अच्छे से मुझे करके नहीं दिया यह कुछ अलग साही हो गया तो अभी मैं डायटली यूवी जाके स्मार्ट यहां पर करेक्ट और प्रेट्ट यूवी बांड़ी में चख करके रखता हूं तो जैसे मैं यहां पर ओकी कर दिया तो आप देख सकते हैं कि किस तरह यह चेंज हो गया तो अपने आप यह अज्ज सकते हैं कि यह कुछ हद तक तो ठीक है लेकिन उतना पर्फेक्ट भी नहीं है ठीक है तो अभी हम क्या करेंगे इनके उपर के हिस्से को स्रेक्ट करते हैं कि अगे तो जहां पर मुझे प्रॉपर चाहिए था तो वहां पर मैंने इसरेक्ट करके अच्छा यह बहुत छोटा सा हो गया है तो उस वजे से ऐसा रग रहा है तो इस अभी को सरेक्ट करके तो यह बहुत यहां पर देख सकते हैं कि मेरा टेक्चर इतना बड़ा है और यह कि इतना चोटा हो गया है तो इसलिए आप क्या कर सकते हैं इसको स्केर करके अब बड़ा कर दीजिए को आखिये और जी प्रेस करके आप मूब करके भी आप रख सकते हैं और यहां पर रोटेट भी कर सकते हैं ना सर मालिका आप कुछ चाहिए तो कंट्रूल पकड़के करेंगे तो एक डिग्री पे वो रोटेट होता जाएगा ताकि आपको वो आड़ा नहीं लगेगा प्रॉपर आपको स्ट्रेट आजाएगा तो अब यहां पर देख सकते हैं कि किस तरह नैच्रल वो जो ऊटका था कई पर भी ना स्ट्रेच मुझे हमें मिल रहा है ऑके तो प आपके और यहां पर भी एक है आपके तो इन सभी को भी स्रेट करके स्केल आप इंक्रिस कीजिए जी बैट यहां पर रखिए आपके तो यह कुछ है तक ठीक ही लग रहा है अगर आपको यह क्रॉस चाहिए तो आप प्रोटेट भी आप कर सकते हैं या फिर जादा लंबा चोटा भी चाहिए तो भी आप कर सकते हैं आपके तो यहां पर कुछ जादा धुम्बला लग रहा है तो सिर्फ इसको इसरेट करके आप इसको थोड़ा सा बढ़ा कर दीजिएगा आहे इसको ले गया के कुछ यहां पर और इसको चीदी और यहां पर आप रहत दीजिए उर्फ चाहिए है तो टोव और नीचे-पर को प्रोपर लग रहे हैं और एक और काम आप कर सकते हैं अगर ओप को err off Paula चाहिए कर दो भी सब्लिदक कर अद। अगर तो यहां पह यहां पर करें जी सिरद कर कि अगर थोड़ा detect लगेंगे तो तो यहां पर आपको metallic है, ठीक है, अगर metallic को में थोड़ा सा जादा करता हूँ, ओके, तो आप देख सकते हैं, हलका चाहिए, मुझे sharp लगेगा, ताकि वो rough, क्योंकि यह wood का है, तो उतना जादा तो यह shine नहीं करेगा, तो material कैसा है, उसके उपर भी, अगर आपको shiny चाहिए, तो metal नहीं साब कम रख सकते हैं, ताकि आपको shine ना नजर आए, अगर आपको rough चाहिए, तो आप उसको ज्यादा rough आप रख सकते हैं, सर, एक मिल जरा, मैं एक बात करूँ, फोड़ा साम, हाँ, ठीक, ठीक, कोई बात नहीं, हलो, कैसे हैं जनल सर्मा जी, नोश्कार, जी, अभी मैं आपको callback करूँगा, अभी मैं class कर रहा था, अभी सार लाइं पर ही है, मैं आपको callback करूँगा, जी, जी सर, तो यहाँ पे metal नेस भी है, और ये transitions, transmission, तो ये settings को भी आप ऊपर नीचे करके, आपको mancha result आप यहाँ पे ले के आ सकते हैं, क्योंकि ज्यादा shiny होगा, तो उतना ये नहीं होगा, तो, सिक्स के थाइट होगा, पुछ लाइए, सर मेरी बेटिया से मिलिये, आजा बेटा, एक सेकेंड हो, आप सर है, आजा बेटा, इसका व्यास क्लास है, ड्रोईन का, नमस्ते, नमस्ते बेटा, कैसे हो, देख लो मैं भी सर से पढ़ता हूँ, आज इनके सर भी 30 बहुत दिन से दो अपते के लिए छुट्टी में थे हैं, हाँ, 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 आजाएगी, यहाँ पे, यह एक छोटा सा हिस्सा बच गया, जो दुंबला है, तो इसको भी आप प्रॉपर आप, कर लीजे, अगे, तो एक साइट का तो हमें हो घै करेक्ट, तो आप हम क्या करते हैं, यह दूसरा मैं सर अरे करके, आगर एक ही साइट का जो मेटल हमने दिये रहते हैं, उनका एक ही बार में अगर मुझे सरेक करना है, तो बस एक को प्रॉपरश्ऑत करके, यह यह कर दीज कि यह ऐसा कि उसलेक्ट हो गया है कि एक चोटा सा टेबल को टेक्चर देने के लिए कितना सारा हमें एड करना पड़ता है यहां पर इसलिए टेक्चरिंग का काम है थोड़ा हमें ज्यादा होश्यारी से जह संबल के हमें करना पड़ेगा अगर कुछ भी थोड़ा सा भी गलति हो जाएगा तो पूरा मॉडल ही चला जाएगा और उसको फिर से नहीं कर सकते हैं इसे कर सकते हैं वहीं फ्रॉम्द स्क्रैच हमें जाना पड़ेगा बात में इसलिए जब हम पहली बार करते रहते हैं ऐसा होता है न सर कि हमने मॉडलिंग करके एक अलग सेव कर लिया और फिर स्ट्रेशिंग कर रहा है तो यहां मॉडलिंग साइज से रहे कभी कोई कर दो क कर सकते हैं तो इसी यह भी आप अगर आप मॉडलिंग अलग से सेव करते हैं और बाद में एक और फाइल सेव करके दूसरे नेम से नेमिंग आपको दूसरा रखना पड़ेगा तो उसके बाद में आप अगर यह कुछ भी हो जाता है तो वो मॉडलिंग का तो आपके पास रहे गाई तो इसको भी फिर से में वही पे जाके इमेज टेक्शर ओपन यह सर मुझे गूगल से मिल जाएगा ना अब में आपको मिल जाएगा कोई दिकत नहीं और सेंटेक्शर में हां पर लेता हूं और और अजय को सब्सक्राइब करके यूवी यूवी स्मार्ट प्रोजेक्ट और यहां पर अगर आप यूवी जाएंगे तो कभी कबर अन्डापिंग भी हमें अच्छा रिजर्स देता है लेकिन कभी कबर यह देने में नाकाम हो जाता है डिपेंड आप कैसे अब आप आप किस तरद कावर्क आ करने तो अगर यह काम नहीं किया तो आपको यूवी प्रोजेक्ट आपको काम करे गई तो इससको भी आप यूज कर सक्सेमिन तो अभी आ यहां पर देख Guid दो साइड का हमें प्रॉपर यहां पे हो गया एक बार आप पूरा रंग करके आप देख सकते हैं कि कई कुछ अजिस्मेंट वगड़ा होना है तो आप उसको कर सकते हैं अगर नहीं है सब ठीक है तो कोई दिकत नहीं आप दूसरा सरेट कर सकते हैं यहां पे जैसे अभी एक ही साइड का हमें बच गया जो जैड एक्सस का तो उसको यहां पे सरेट कर लीजिए आपकी देटे सोच रहे होगी हमारे पापा इतने बड़े हैं यह सर क्यों इतने चोटे हैं तरको अच्छा सरी लोगों देखने हैं मुझे देखती तो इनको होसला वड़ता है कि मेरे बापा इतनी उमर के होगा है फिर भी पढ़ते रहते हैं तरह मौरल आप सेट कर रहे हैं ना यह अच्छा ही है अहां एक तरह बच्छों को मौरा दर सट्किये जिसे हो जाता है जो इमेज ट्रेक्शर ओपन प्रेक्रमें अर फिर्से अलीको शर्च करके यूवई यूवी उव स्वार्टेक्शर और आप फूरी जगह एक रन करके आप देख लीजे कई कुछ छूटा है या नहीं छूटा है तो आप वो देख सकते हैं नारा टेबल प्रॉपर टेक्चर्स डालके अभी रडी हो गया अजाइन चीक है तो इसी तरह आप यहां पे भी आप सरेट करेंगे की कि यहां पर प्रेस किया प्लस आइकॉन दूसरा रिने करने के तो इसको वाई कियाता तो अभी एक्स पर साइन और एक दूसरा कलर आप देंगे यहां पर यहां पे यहीं बच गया अगर कुछ थी बच जाता है बाद में आप उनको स्रयट करें कौन से अब को स्रयट करना है तो उसको पुदर करके आशाइन कर दीजे हां तो वह मेटरियल उसको भी आड़ होसा कि यह बच गया था वाइक के लिए तो इन दोनों को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी होता है कि अगर आप रिनेम नहीं करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा मेटेल किसके लिए हमने यूज किया था आपके तो असाइन यहां पर भी मैंने असाइन कर लिया यह वाला भी यहां पर बच गया बहुत बार ऐसा होता है कि जब सरेक्ट करते वक्त बहुत करे चोटे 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 आंगल से चूट जाते हैं तो बाद में वह बहुत दिकत आपको पैदा करेंगे यह एक सी मुझे वह समय नहीं है यह जो एक्सेस है यह कैसे पता चलेगा कि हम आपको कैसे पता चलेगा कि यहां पर यह दो क्रेंड गया है अग्रीन हमेशा वाय एक्सेस है और रेज अग्रार अग्रा को बूल गया है यहां पर नहीं पर एक चोटा सा जूज़न हम बोलते है उसको एक चोटा सा सर्कल आपको यह दिख रहा है है यहां पर आपको आपको नाम भी लिखे रहते हैं और पड़र भी उसी कलर में दिये रहते हैं तो यह हम मौ करेंगे तो यह तो मौ नहीं होगा न यह इसी रहे हैं यहां से आप मौ कर सकते हैं तो इसको भी पकड़के आप मौ कर सकते हैं जी जी अच्छा बता दिये तो मैं भी सोचता है और यह जो हैंड दिया है हैंड भी काम करता है अगर अगर करके अब यहां पर अगए ना तो वह काम नहीं करेगा इसके उपर प्रेस करके अब क्लिक और किजिए तो यह पान करेगा वह बड़ा क्लिक करेंगे तो जुम आउट होगा तो यह कैमरा एंगल्स और यह प्रस्पेक्टिव या फिर फ्लैट कौंसा आपको चाहिए तो यह सारे चीज़ें आपको यहां पे भी है आपके तो उसी तरह अभी मुझे यहां पे जट के सारे एल्या दूस्त मुझे सब्सक्राइब करने और यह बॉटन का आपके तो यहां पे भी बच्वाइब ठीक है उसको हम बाज में करेंगे नियू आप शेयर इंटर असाइन और यहां पे कुछ अदर कलर गे यहां पे कौम सामें बच गया कि एक साथ सका करके कहीं पे कुछ चूटा है या नहीं की यह अर्वर यह पे चूटके बैटा है तो इसलिए एक बार सब आंगल में घुमा के देखना अच्छा हो जाएगा ताकि आपको पता चलेगा कि कहीं पे छूटा है या तो एक बार आपको पुरा लग गया कि सही है तो आप सरेट कीजिए सबी को एक-एक एकसस जैसे हमने टेबल को किया तो उसी तरह आप चेर को भ तो वैसे चेर भी हमें वूड का ही है तो यह इसको थोड़ा सा दूसरा कलर का वूड हम लेके देखते हैं क्यांकि अगर चेर और टेबल से मूड का हो गया तो इतना अच्छा नहीं जाग रहेगा तो इसको कुछ अलग लेंगे उसको आपके तो यह दोनों प्राइट अब क्या करेंगे इनको सब को सरेट करके पहले यूवी यूवी स्मार्ट ओके एंड इमेज टेक्शर ओपन जहां पे आपने डाउनलोड वोड टेक्शर इसको कौन सा डालेंगे कौन सा अच्छा रहेगा यह ओप्शन कम रहता है तो भी दिक्कत यह प्रॉपर बैठ गया और टेक्शरिंग के लिए ना मोटी जी परसों हमें का सेशन हमें चल रहा था फैकल्टी लोगों के लिए कि नहीं-नहीं सफ्ट आएं ना इस सबी आये हैं जैसे आप चाहे तो मौ्ड बेंडर में आप मॉड्जिंग करें यहां फिर इन आफिर माई करें यहां पर माया में करें एक सब्स्टेंस पेंटर करको एक सॉफ्टेर है उससे फाइदा सब उसका फाइदा यह है कि अभी मान ली जाएगे यहां पर मैंने भी उसको यह किया है कि मैं देगए यही लगा कि अभी मान लीजाइगे यह यह जो हमने वुद टेक्षर मुझे दिया है तो यहां पर डालने के लिए मुझे बहुत मुश्किल है यह तो बहुत सारे प्रोसेस मुझे करना पड़े था बनाने के लिए आपको सब्सेंस पेंटर तो वह सर यह कंप्यूटर पर चलेगा ना कि टैप पर कंप्यूटर पर चलेगा आपको वह सारे कंप्यूटर के सॉफ्वेर ही हैं तो परसों मुझे उसके बार में पता चला और यह नया नये सॉफ्वेर्स हैं जो कि अरेना का यह एक चीज मुझे बहुत अच्छी लगती है कि कोई भी हमारे इसमें नये सॉफ्वेर्स आते हैं तो वह फैकलिटी लोगों को भी वह अप्ग्रेड करते हैं वह सॉफ्वेर्स के लिए ताकि अगर कोई स्टूडेंट उसको सीचना चाहे तो उसको कई बाहर जाके सीखने की नौबत ना आए यह बहुत अच्छा हो जाता है हाँ अब एक हीजे के मिलता है तो सही रहत है हाँ तो वह अप्ग्रेडेशन हमें बहुत अच्छा हो जाता है इसलिए आप टेक्शरिंग के बरे में बोल पूछ रहते हैं तो याद आया मुझे वह इसके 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 जब वर्क करने लो हाना सर अब डाल दिये तो से कि अच्छा सभी जो चियर का है कलर कुछ हम ब्रैडनेस या ऐसा कुछ लाइट कर सकते हैं कलर का माल जो बेंच पर कलर बना हुआ हां कुछ हम और कलर को बनाना चाहिए और डार्क लाइट करना चाहिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा ना की पोड़ोशॉप की मदद लेना प्र हां बन गया यहां पर आप आप लाइटिंग को जड़ा हिरा पिर आप नहीं कर सकते हैं लेकिन इसके लिए एक बार आप टेक्शरिंग का जैसे आप परेंडर निकालते हैं तो निकालने के बाद आप उसको फोडोशॉप में लेके जाके आप अजिस्टाप कर सकते हैं हाँ वालने मुझा ने वह भी आए आएगा ना आगे तो यहां पर थोड़ा बहुत हमें सभी को सेलेट करके थोड़ा सा सीधा करना पड़ेगा ताकि यहां पे वर्टेक्स को सेलेट करके इनको आप सीधा लेके आए ताकि यहां पे प्रॉपर लगे मुझा पीजार करने तुछ तुछ यहां पीज एचव तैना प्रॉपर इसको स्यरेट करके अब चेंजेश भी आप करसकें अगर यहां पर आप चेंज करेंगे तो आपको मॉडल पर कुछ इफेक्ट नहीं होगा वो सिर्फ टेक्चर पर होगा तो ऐसे भी आप उसको से स्ट्रेट या साइड आप बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं तो इसके बाद यहां पर जैड आक्सिस का हम स्ट्रेट कर देंगे फाइनल एक्सिस यहां कर तेंगो आपी क्वेशि को रस्ट टेंगे क्वेशि को शले क्वेश議 तांगे अंपन hablando च्यकेंट एक्ट comentarios क्वेशिस क्वेशिय। टेक्च्चर, वो टेक्च्चर, तो सिम्लर टेक्च्चर, ओपन और इन सब को सेलेक्ट करके, यूवी, स्मार्ट, ओके, तो अब आप देख सकते हैं, चेर और टेबल, आपने वहाँ पे टेक्च्चर एड़ कर दिये, आप लिख सकते हैं, इसको लाइटिंग बगरा जहां पर आपको चाहिए, जैसे चाहिए, वैसे आप रख लिजिए, शिफ्ट ए, मेश, प्लेन, आप स्केल जाए तो बड़ा स्केल आप ले दीजिए इसको, अच्छा, ले आउट पे आगे थे आप, आपके, हाँ, तो नर्मले हम ले आउट पे रहते हैं, जब भी हमें मॉडलिंग करते रहते हैं, तो मॉडलिंग के लिए ले आउट ही है, आउके, तो न्यू टेक्ट्चर, यहाँ पे आप कलर, अब करसा डार्ट रख लीजिए, आपके, तो इसको, रेंडर मॉड पे आप काफी एच्चे से आप देख सकते हैं कि लाइटिंग किस तरा वो पढ़ रहा है, आउके, तो shift D, duplicate, यहाँ पे एक light हम रख देते हैं, अच्छा, light हम duplicate भी कर सकते हैं, हाँ, जितना चाहिए, आप duplicate हैं आप कर सकते हैं, सेम हो यहाँ, d से ही, ctrl D, shift D, shift D, तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, अच्छा, वो कहा रहता है, यहाँ पे अभी कर रहा हूं हमें, यह देखिए, ओके, तो यह अभी देख सकते हैं, कि इतना ज्यादा वो light पढ़ रहा है, बहुत कम है, तो अभी मैं इसको 10,000 अगर मैं कर देता हूं, तो यह देखिए, ओके, तो यह कितना ज्यादा आपको light add हो रहा है, यह मुझे आज पता चला सब लाइट भी voltage भी बड़ाया, कटा जा सकता है, यहाँ पे सब कुछ हम कर सकते हैं, मोटिकी, आइसा नहीं कि हम यह नहीं कर सकते हैं, तो अब जै यह रेंडर कैमरा कितना यह हो गया, तो इसको अब सेलेक्ट करके, इसका कैमरा नीचे आगया है यहाँ, यह कैमरा नीचे हो गया, तो इसके लिए इसको हमें ऊपर लेके जाना पड़ेगा अचे अबशे साथ, प्ड़ेगा, यह कैमरा अगल, खचेश हैं, तो इसकी यह कैमरा यह कैमरा अगल एक्षण तो इसको आग्षग का तो आग्षण तो सेम जी वगरा हमें मूँ करके यहां पे इसको और जिश्ट आप कर सकते हैं यह कैमरा तीनि लाइट तीनि लगा है न सर्थ तीनि नीचे कोई नहीं है न ने नहीं ने ने उपर के तीन लाइट उतने है तो फिर प्रोब्लम केया रहता सर्थ वही camera का camera बहुत नीचे हो गया था camera lightning लाइट नी वह camera का था हो आपके तो अब आप देखें तो यह किसरा आपको वहां पर वह दे रहा है तो proper textures औरे यह हमारा table उपर float हो रहा है यह क्यों ऊपर float हो रहा है अच्छा यहां पर देखें हमारे चेर से यह बहुत जादा हो गया तो इसको टाप पे लेके जाके आप vertex points select कि अच्छे के सारे vertex को आप select कर लीजिए आपके यह पर चूटा है और के ड्रीज च्छे लीजिए यह ज ढूरर समकी से अच्छे मलें समय को लीजिए कि अगमाल जो चाहिए कि यहां पेना कैमरा हमारा तो यह कैमरा को यहां से भी आप अब जिश्ट कर सकते हैं कैमरा काम कैसे करता है यहां पे जैसे आप फर्स्ट में जाते हैं ना फर्स्ट सीन तो आप यहां पे देख रहे हैं यह आप जैसे कि हम दिखेगा और जैसे हम रेंडर करेंगे तो इसकी क्या मतलब बनेगा मतलब जो जो कैमरा एंगल रहता है उसी पर आपको रेंडर दिखेगा अच्छा वह रेंडर करने के लिए हमें क्यामरा चाहिए वरना बिना क्यामरा के आप रेंडर नहीं करता होगे अगर मांचे ने सर मुझे किसी यह टेवल का बैक साइड भी चाहिए और फ्रंड भी चाहिए तो फिर दो बार रेंडर करना पड़ेगा हां बिल्कुल अच्छा आप एक इस्टोरी बनाएगा सर्पभी इसके कोई बंदा रहा है ठीक है कोई बात नहीं तो इसको थोड़ा सा यूमाट कर देते हैं और तो अब यह त्वेल रेंडर यह देखिए तो प्रॉपर हमारा टेक्चर हुआ टेबल और और चेर और लाइट साइड हो सब आगया हां हां कितना एकांत है हां पर हां कबर एक टेबल एक टेबल एक चेर बस कमी है तो उसके ओपर बैटने वाले की हां इसी पर बना देगा सर कोई बंदा आएगा बैटेगा किताब पड़ेगा किताब पड़ेगा या लॉव लेटर लेकेगा कुछ तो करेगा कुछ तो करेगा अगर आपको एक टेक्चरिंग यह कंप्लिट हो जैसे कि इस तरह का प्लेन जो भी रहता है तो वह उसको आपके टेक्चर कर सकते हैं वह भी हम देखेंगे तो इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिए अगर आपको एक और में दिए चीज दिखा देता हूं जैसे आप बोल रहते हैं कि अगर कुछ लाइटिंग में कुछ जादा कम जादा करना हो तो आप क्या कर सकते हैं पहले इसको सेव कर दीजिए तो सेव आप किस तरह करेंगे डारेक्ट आप यहां से इमेज हैं इमेज आप क्या करेंगे तो फोडोशाप आपका फोडोशाप ओपन कर दीजिए तो फोडोशाप में आप कुछ भी कलर करेक्शन से सो सकते हैं जो भी आपको करना है तो हमां से आप अराम से आप कर सकते हैं कि दिखाता हूं आपको किस तरह कलर इंग तो आपने किया था ना फोडोशाप में बिल्कुल वाइज को फिर यह वहां पर कैसे चला जागा सब्लेंडर में चीर को ने ब्लेंडर फिर सामें ब्लेंडर लेले की ज़रूद नहीं है ब्लेंडर का काम हमें पूरा कतम करके उस बाद में अगर हमें कुछ एनिमेशन लगरा करना है तो उसका रेंडरिंग का अलग रहता है तो उसके लिए कुछ और आप्शन से हमें एड करने पकते हैं तो तब हम उसको भी हम देख सकते हैं तो अगा प्यास लिए हां तो यहां पे लाइटिंग जादा कम तो कुछ भी कितना पो ज्यादा चाहिये। और इमेज defenders can post तो भी आप लाइटिंग को और जिश्टाप कर सकते हैं यह कुछ ज्यादा इंपक्ट वाला आपको आज है वहाँ पर यह आप कर इंची या फिर फिर्टर और कैमरा और फिर्टर में जाके भी आप इसको थोड़ा बहुत जादा एडिक्टाप कर सकते हैं जादा यहां पर ज्यादा वाइट बहुत है बहुत ज़्यादा हो रहा है तो यहां से आप वाइटनेस को अटा सकते हैं तो खेंगे थोड़ा सा अगर आप कम करेंगे आप तो तो नहीं होगा सर्फिल्टर से का इनवास पर जरूरी है? ने, कोई बात नहीं है कोई भी आप कर सकते हो कैमल रह फो यूज़ कि ज IRA anticip में कोई भी आप यूज़ कर लीजिए कोई डिकत नहीं है अब कोई भी यूज़ कर सकते हैं वैसे एक अद्वंटेज जादा है कि कैमरा फिल्टर में सब कुछ आपको मिल जाएगा वहां पर एक ही जगह पर एक्सपोजर है शाइड़ उसके कॉंट्रास्ट के लेवल्स के ट अब स्रेक्ट करेंगे जहां पहले अपने सब्सक्राइब को घौज़ेगा सब्सक्राइब कैसे बनेगा है जा आखो काई होता है ना कई कि लगा देते हैं किसी पर some के लगता गरा मतलब आप रियल देख रहे हैं या फिर आर्टिफिशल जैसा आप बनाने के लिए सोच रहे हैं पानी के बून देख तो आप क्या करेज़ेगा जिसके उपर आपको लगाना है तो वो फोटो तो आपके पास होगा उसके तो उसके बाद यहां पे क्राइंग जाएं तो यहां से कौन साथ कुछ चाहिए तो कार्टोन वाला आप ले लीजिए जैसे यह वाला अगर आपको रियल क्राइंग का चाहिए तो रियल परसंद का आप लेके आप उसी को जहां पे वो गिला रहता है तो उसी को आप कटन पेशाप कर सकते हैं यह वाला नहीं सर्व वाला रियल वाला चाहिए एक बैक जाहिए नहीं का आया हुआ था अभी आ उपर में आहीं आया था हाँ यह यह ज़र से गूगल के नीचे लेट से दूसरा क्या लिखा है इंट लोर यह क्या लेस के बगल मे अधिन सेट और सेकेंड में वह है यह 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 वाला आशू चीज़ है अच्छा पर यह इस तरह सिंबोल जी जी इस तरह बर उस आंदर जो इमेज है तो वह फेस दिखना चीए सर्थ को जैसे कि यह जो आंशू है तो जहां पर इसका आया हुआ वह फेस नहीं दिख रहा है और चीप नहीं दिख रहा है अ तो एक मतलब इस तरह कार्टोनिक कर सिंबोली होना या फिर रियल होना या जाओको इसके लिए क्राइंग क्राइंग में सांस हो गया ना सर यह वाला सर इस तरह आपको चाहिए है ना तो आपको क्या करना है कि इस तरह के के इमेज इसको क्रॉप करना है तो जैसे मान लीजिए यह वाला आपके तो मैं यहां पर इसको सेव कर देता हूँ कि अब इसको सेव और उसको इस इमेज से हम चेंज करेंगे आपके तो यहां पर हमें दोई में जुस मिल गए तो यह वाला और यह वाला तो पहले मैं क्या करूँगा कि इसको यहां पर डाल के रखोंगा आपके नेक्स में क्या करता हूं यह आंसों का जो है इसको लेके जाके इसके उपर में यहां पर रखके इसको थोड़ा सा अज्यसाब कीजिए और इसको राश्ट्राइज इमेज करके इसको थोड़ा सा हलका समय ओपैसिटी लो करता हूं नुकर दो रहे हैं किकि सकता इसको अब रखनास है कि अधम करने क्वचल दो अब कर दोणों तो जिस जो unwanted है तो उसको आप erase करके रख दीजिए ठीक है तो इस बैक इसको पर कहां कहां पर है तो उसको भी आप हटा दीजिए तो इतना आने के बाद आप चाहे तो यहां पे मोर्स को भी आप अलग-अलग मोर्स लगके आप प्राय कर सकते हैं तो कभी कभार यह मोर अच्छा दिख जाता है हमेशा यह काम नहीं आएगा तो कुछ हट तक पहां पे जाके एरेजर से इसको जो भी एक्स्रा एरिया दस है आपके तो उसको आप एरेज करके रख दीशे जितना डीटेल्स आप करेंगे उतना आपको ज्यादा रहेगे इस शञी हो गया है हम जुद कर आप इसको अजशात कर सकते हैं तो जूद के वाल अजब्ध भाल जुद कर यह एज हो गया दो